Hello students, welcome to my channel. I am Rashmi, your MathsTeacher. तो इस वीडियो में आज हम देखने जा रहे हैं हमारी एक्सरसाइज 4.4 का इंट्रोडक्शन। तो Determinants हम पढ़ चुके हैं, Determinants के थ्रू हमने एरिया ऑफ ट्राइंगल कैसे फाइंड करते हैं वो भी देख लिया। अब हम यहाँ पे देखेंगे Determinants के minors and cofactors कैसे निकालते हैं ना। तो पूरी हमारी एक्सरसाइज 4.4 है वो minors and cofactors पर ही बेस्ड है ना। तो माइनर्स और cofactors भी आप मैट्रिक्स के नहीं निकालोगे, किसके निकालोगे, Determinants के यहाँ पे निकालोगे ना। बहुत इजी एक्सरसाइज है, हम ये सारा जो काम यहाँ पे कर रहे हैं ना वो हम पहले कर चुके हैं। तो ओनली टू ऑर्डर और थ्री ऑर्डर के डिटरमिनेंट से उन्हीं के minors and cofactors हम यहाँ पे निकालेंगे, है ना। एग्जाम्पल से समझो, बहुत अच्छे से आपको समझ में आएगा। तो वन बाय वन हम एग्जाम्पल से समझते हैं। पहले टू ऑर्डर का minors cofactors कैसे निकालते हैं, उसके बाद थ्री ऑर्डर्स का देखेंगे। तो यहाँ पे हमने टू ऑर्डर की बात करें तो मैंने यहाँ पे स्टैंडर्ड लिया है, क्योंकि यहाँ पे आपको इस वाले एक्सरसाइज के लिए आपको याद होना चाहिए कि पहले वाले एलिमेंट को ए वन वन, दूसरे को ए वन टू, तीसरे को हम यहाँ पे ए टू वन कहते हैं और चौथे को हम यहाँ पे ए टू टू कहते हैं ना। ये हमें यहाँ पे याद होना चाहिए क्योंकि सारे फॉर्मूला जो आप आगे करोगे Cofactors में आपका ये बहुत यूज आने वाला है। अब हमें इसका क्या निकालना है, माइनर्स निकालना है। तो सभी का माइनर्स निकलेगा, इसका इसका जितने भी एलिमेंट्स यहाँ पे सबका माइनर्स निकालना है अगर आपको माइनर्स निकालने के लिए बोला है तो, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे किया minors of, minor of element A one one, minor of element A one two, minor of element A two one, minor of element A two two, सबका जितने भी एलिमेंट्स सबका माइनर यहाँ पे निकलेगा। तो बस आपको यहाँ पे क्या करना है कि हम ए वन वन का माइनर निकालना है, तो इससे रिलेटेड जो आपकी रो है और इससे रिलेटेड जो आपका कॉलम है उसको छोड़ देना है और जो बचा हुआ है वो इसका क्या कहलाएगा, माइनर। तो माइनर को हम एम से डिनोट करते हैं ना, एम फॉर माइनर, तो लिखेंगे एम वन वन। कौन सा वाला भाई, इसके प्लेस तो बतानी पड़ेगी ना, वन वन प्लेस पे, वन टू प्लेस पे, टू वन प्लेस पे, टू टू प्लेस पे। तो एम वन वन आपका यहाँ पर कितना हो जाएगा, ए टू टू हो जाएगा, है ना। फिर minor of element A one two, अगर हम यहाँ पे ए वन टू की बात कर रहे हैं तो ए वन टू से रिलेटेड ये आपकी रो है, ये आपका कॉलम है, ये दोनों यहाँ पे क्या हो जाएंगे, छूट जाएंगे। तो बचेगा कौन आपका यहाँ पर, ए टू वन। तो हम इसको लिखेंगे एम वन टू, जो आपका यहाँ पर कितना आएगा, ए टू वन आ रहा है इस तरह से। और अगर हम यहाँ पे नेक्स्ट देखें, अभी ए टू वन का माइनर देखें तो ए टू वन हमारा ये रहा, ए टू वन से रिलेटेड ये हमारी कॉलम है, ये हमारा रो है, ये छूट जाएगा, तो बचा कौन यहाँ पे, ए वन टू। तो यहाँ पे जो भी नंबर होगा ना वो एम के साथ आएगा। किसका माइनर देख रहे हो, ए टू वन का माइनर देख रहे हो, तो यहाँ पे एम के बॉटम में भी टू वन लिखना है। और एम टू वन का माइनर कौन है, तो ये वाला है ना। इस तरह से आपको यहाँ पे लिखना आना चाहिए। फिर minor of element A two two, अगर ए टू टू का हम देख रहे हैं तो एम टू टू यहाँ पे लिखेंगे, एम फॉर माइनर, और प्लेस कौन से प्लेस का माइनर देख रहे हैं तो ए टू टू वाले का, तो ए टू टू है तो ये इसके अलोंग आपकी ये कॉलम है, ये रो छूट जाएगी, यहाँ पे क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा ए वन वन, है ना। तो माइनर्स में कोई साइन वाइन कुछ नहीं देखना है, आप जो भी एलिमेंट देख रहे हो उससे रिलेटेड जो भी रो है कॉलम है उसको छोड़ दो और सामने वाला जो एलिमेंट बच गया वो यहाँ पे आप लिख दो। ये हमारे हो जाते हैं माइनर्स। माइनर्स को हम यहाँ पर एम से डिनोट कर देनी एम आई जे से डिनोट कर दे, जो भी आपका यहाँ पर आ जाए आई जे मतलब यही one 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 two two one two two. अब इसका देखते हैं Cofactors क्या होंगे। अब को फैक्टर, तो को फैक्टर को cofactor of A one one, तो को फैक्टर को हम कैपिटल सी से भी डिनोट कर सकते हैं और कैपिटल ए से भी डिनोट करते हैं। आपकी बुक में इसको कैपिटल ए से डिनोट किया हुआ है। तो कैपिटल ए वही किस जिसका को फैक्टर निकाल रहे हो उसी का नंबर यहाँ पे आ जाएगा। अब यहाँ पे क्या होगा, साइन आएगा कि किस पे कहाँ पे कौन सा साइन होता, कौन पॉजिटिव होता कौन नेगेटिव होता, वो साइन यहाँ पर आएगा। तो हम वो साइन कैसे निकालेंगे, तो हम करते हैं माइनस वन की पावर, यहाँ पे वन वन है ना, तो वन प्लस वन कर देंगे और एम वन वन कर देंगे, यानी एम वन वन की जो वैल्यू आई है वो यहाँ पे रखनी है, लेकिन बस इसके साथ में आपका साइन आएगा। तो cofactor of A one one यहाँ पे क्या हो जाएगा, अगर आपको ए वन वन का को फैक्टर देखना है तो वही इससे रिलेटेड को कॉलम और रो को छोड़ दो, सामने कौन बचा आपका ए टू टू बचा। और आप बस यहाँ पे एक चीज याद रखो कि माइनस की पावर अगर इवन है तो वो आपका प्लस होता है और माइनस वन की पावर अगर ऑड है तो वो बाहर नेगेटिव साइन लेकर के आता है। तो कौन कौन इवन होगा कौन कौन ऑड होगा वो आपको यहीं से पता चल जाएगा। वन प्लस वन है तो ये आपका इवन है, वन प्लस टू है ये आपका यहाँ पे ऑड है, ऑड है तो माइनस का साइन आएगा। टू प्लस वन आपका क्या है, ऑड है तो बाहर माइनस आएगा, और टू प्लस टू आपका यहाँ पर इवन है तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, बाहर प्लस आ जाएगा, है ना। तो इस तरह से आपको देखना है। अभी अभी आप सीख रहे हो, जब एक्सरसाइज करोगे तब तक तो आपके दिमाग में बात अच्छे से बैठ जाएगी। तो ए वन वन का यहाँ पर को फैक्टर क्या हो गया, प्लस का ए टू टू हो गया, कोई चेंज नहीं आया। नेक्स्ट आप यहाँ पे देखो को फैक्टर ऑफ किसका, ए वन टू का देखते हैं। तो ए वन टू को हम किससे डिनोट करेंगे, कैपिटल ए वन टू से, और वही माइनस वन की पावर ये जो भी नंबर है यहाँ पे one plus two M one two, M one two कितना आया था हमारा, ए टू वन आया था, लेकिन यहाँ पे क्या है वन प्लस टू आपका ऑड है तो ऑड है तो यहाँ पे माइनस का साइन है, वन प्लस टू थ्री होगा ना, थ्री ऑड नंबर है तो ए टू वन आएगा। फिर नेक्स्ट आप यहाँ पे देखो cofactor of A two one, तो ये A two one, A two one के लिए कैपिटल ए टू वन हो जाएगा और वही माइनस वन की पावर टू प्लस वन और एम टू वन हो जाएगा। तो एम टू वन हमारा कितना आया था, ए वन टू आया था। टू प्लस वन क्या होता है, थ्री होता है, तो यहाँ पे माइनस वन की पावर ऑड हो गई, ऑड हो गई तो बाहर नेगेटिव साइन आ जाएगा, और इसका तो ये का ये हो जाएगा क्योंकि टू प्लस टू फोर होता है। तो बस ये दो चीज आप यहाँ पे याद रख लो, ये पैटर्न आपको यहाँ पता होना चाहिए कि माइनर्स जब हम निकालते हैं तो जो भी एलिमेंट आप देख रहे हो उसके अलोंग आप रो और कॉलम को छोड़ दो, जो बचा हुआ है वो यहाँ आ जाएगा टू ऑर्डर की मैट्रिक्स में। और को फैक्टर में जो यहाँ पे आंसर है वही रहेगा, बट इसके साथ में हमारे साइन भी आएंगे, जो प्लस है उसके साथ प्लस आएगा, जो माइनस है उसके साथ में माइनस आएगा। ये प्लस माइनस हमारे जो इनकी प्लेस वैल्यू है उसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पे मिलेंगे कि अगर प्लेस वैल्यू वन वन है तो वन प्लस वन इवन होता है तो प्लस हो जाएगा, अगर यहाँ पे प्लेस ए वन टू है तो वन प्लस टू आपका ऑड होगा तो हमारा माइनस आएगा। तो जो भी प्लेस वैल्यू है उसके अकॉर्डिंग हमें यहाँ पता चलेगा कि ऑड है तो माइनस लगा दो, इवन है तो प्लस लगा दो। चलो लास्ट वाला ऑड लिख लेते हैं बस। चलो अब इससे रिलेटेड एक एग्जांपल देख लेते हैं ताकि आपको बहुत अच्छे समझ में आ जाए। इसमें मैंने पूरा अच्छे से एक स्टैंडर्ड फॉर्म लेकर के समझाया था। अब यहाँ पे क्वेश्चन आप देखो, तो बस आपके दिमाग में यहाँ पे ये होना चाहिए कि पहले एलिमेंट को हम ए वन वन से डिनोट करते हैं, दूसरे को ए वन टू से। बस ये गिनती चलती देखो ऐसे काउंटिंग इलेवन ट्वेल्व थर्टीन, फिर इक्कीस बाईस तेईस, फिर इकतीस बत्तीस तैतीस, इस तरह से आपका यहाँ पे चलता है ना। तो ये A one one A one two हो गया, फिर आपका ये A two one A two two हो गया, इस तरह से। तो ये नंबर्स आपको यहाँ पे पता होने चाहिए जो कि को फैक्टर में यही काम आते हैं। या फिर आप यहाँ पे ये दिमाग में रख लो, पहले वाले जैसे किया था कि ये दोनों नेगेटिव होते हैं, जो टू ऑर्डर की मैट्रिक्स होगी उसमें ये नेगेटिव होते हैं, फोर ऑर्डर की मैट्रिक्स में टू फोर सिक्स एट होते हैं ना। ये आप ध्यान रख लोगे तो ये आप यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होगे। अगर आपको ये बहुत से बच्चों को ये दिक्कत रहती है कि माइनस वन की पावर ई वन है तो वो भूल जाते हैं, या कभी कभी ऐसा होता है जैसे लेफ्ट राइट पता नहीं रहते, वैसे ये चीज भी कभी कभी उनको याद नहीं रहती है। तो ये चीज आपको याद आ जाए कि ये ऑड में क्या, जब आपकी टू ऑर्डर की मैट्रिक्स है तो ये दोनों एलिमेंट यहाँ पे क्या होते हैं, नेगेटिव होते हैं, इसके साथ में नेगेटिव साइन आता है। तो चलो पहले हम minors लिखते हैं। तो पहला जो minors है उसको M one one, A one one का निकालना है तो ए एम वन वन, देखो minor of element A one one को हम एम वन वन यहाँ पे कह रहे हैं। तो एम वन वन के लिए आपको क्या करना है, इससे रिलेटेड जो भी हमारी रो है उसको छोड़ देना है और कॉलम को छोड़ देना है। तो आंसर कितना आ गया यहाँ पर आपका थ्री आ गया। फिर आप यहाँ पे लिखो एम वन टू, तो ये आपका एम वन टू, यहाँ वन टू तो वन टू आ गया। तो इससे रिलेटेड ये हमारी रो है, ये कॉलम है, इसको छोड़ दिया तो यहाँ पे हमारा कितना आ गया, फोर आ गया। फिर नेक्स्ट आपका एम टू वन, तो एम टू वन आपका क्या हो गया, ये एम ए टू वन ये है तो एम टू वन हुआ। क्योंकि क्वेश्चन जब आएंगे ना तो आपको ऐसे ही कहेगा कि ये आपको इस तरह से डिटरमिनेंट दिया हुआ, आपको कहेंगे कि ए टू वन निकाल के बताओ, तो आपको पता होना चाहिए कि ए टू वन निकालने के लिए एम टू वन निकालने के लिए ए टू वन कहाँ पर है, है ना। तो ये ए टू वन है, तो इसके अलोंग ये कॉलम है, ये रो छोड़ दो तो ये कितना हो गया, माइनस का टू हो गया। और ये ए टू टू है तो इसका माइनर यहाँ पे क्या हो जाएगा, एम टू टू होगा। तो इसके अलोंग ये हमारी कॉलम है, ये रो छोड़ दो तो ये आपका यहाँ पर वन आ गया। समझ में आ गया। अब हमें निकालने हैं cofactors. तो एम वन वन के को फैक्टर को, यानी फर्स्ट वाला इसके को फैक्टर को हम ए वन वन से डिनोट करते हैं। और आपको पता ही है कि माइनस वन की power one plus one formula है ये एम वन वन, तो ये हमारा हो गया है ना। तो माइन ये क्या है, वन प्लस वन आपका टू है, ये आपका ई वन है। और आपको पता है अगर पहले से आपने याद कर रखा है कि ये दोनों आपके साथ नेगेटिव साइन आएगा तो आप सीधा यहाँ पे लिख दो कि ये आपका पॉजिटिव रहेगा। एम वन वन हमने अभी कैलकुलेट किया, कितना आया आपका यहाँ पर थ्री आ गया। फिर ए वन टू हमने कैलकुलेट किया, ए वन टू, लेकिन फॉर्मूला आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा, साइड में आप चाहे लिख करके बता दो ये इस तरह से कि ए आई जे जो इक्वल होता है माइनस वन की पावर आई प्लस जे और ये एम आई जे, इस तरह से होता है ना। तो एक साइड में लिख लो, उसके बाद आप चाहे इसको इस तरह से डायरेक्ट भी कर सकते हो। तो ये वन प्लस आपका टू, यहाँ वन टू है तो वन प्लस टू और एम वन टू हो गया। तो ये आपका, आपको पता है ये नेगेटिव आएगा तो सीधा यहाँ पे नेगेटिव लगा दो। एम वन टू कितना है आपका फोर है, बाकी टू प्लस वन थ्री होता है, माइनस वन की पावर आपकी ऑड आ गया, ऑड आ गया तो यहाँ पे नेगेटिव आएगा। फिर आगे नेक्स्ट आपका ए टू वन, तो ए टू वन तो माइनस वन की power two plus one एम टू वन हो गया। तो माइनस वन की पावर ये क्या हो गई, ऑड हो गई, और आपको पता है ये वाले के साथ वैसे भी नेगेटिव साइन आता है तो नेगेटिव कर दिया, और एम टू वन कितना है तो ये माइनस टू है, तो ये आपका कितना हो गया यहाँ पे प्लस का टू हो गया, है ना। दिमाग में रखना ईजी है बहुत, कैलकुलेटर करने से अच्छा है कि दिमाग में रखना कि टू ऑर्डर में दोनों नेगेटिव होते हैं, वो ज्यादा ईजी है। तो फिर ए टू टू क्या होगा, तो माइनस वन की power two plus two M two two. Solve हम हमेशा ऐसे ही करेंगे, ठीक है। ये तो आपके डायरेक्ट हो जाएंगे, ये हम ऐसे ही करेंगे, लेकिन समझने के लिए कि ये दोनों नेगेटिव होते तो इनके साथ नेगेटिव आ जाएगा, बाकी दोनों आपके पॉजिटिव रहेंगे, ये सिर्फ समझने के लिए। बाकी फॉर्मूला आपको सेम लिखना पड़ेगा। तो ये आपका ई वन हो गया, ई वन है तो प्लस हो गया, और एम टू टू कितना है वन, तो ये आपका प्लस का वन आ गया। इस तरह से आप क्वेश्चन को सॉल्व करोगे। चलो अब थ्री ऑर्डर के लिए क्या करेंगे, चलो थ्री ऑर्डर की मैट्रिक्स, ये भी हम स्टैंडर्ड फॉर्म में ले रहे हैं। स्टैंडर्ड फॉर्म समझ में आ गई तो क्वेश्चन इजीली कर लोगे। तो हम पहला एलिमेंट लेते हैं, यही तीन एलिमेंट यहाँ पे होते हैं। पहला रो वन वन का मतलब क्या है, पहला रो पहला कॉलम, इसी तरह से होते हैं। फिर ये आपका क्या है, पहला रो दूसरा कॉलम, पहला रो तीसरा कॉलम। रो हम इधर से इस तरह से देखते हैं R one R two R three, column हम ऐसे देखते हैं C one C two C three. तो पहला पहला रो पहला कॉलम, फिर आपका पहला रो दूसरा कॉलम, पहला रो तीसरा कॉलम, फिर दूसरा रो पहला कॉलम, दूसरा रो दूसरा कॉलम, और ये दूसरा रो तीसरा कॉलम। इस तरह से हमारी यहाँ पे डिटर्मिनेंट हमने लिखा हुआ है। Now minor of A one one, अब यहाँ पे क्या हो गया, सिंपल अगर हम देखें तो माइनर ऑफ ए वन को एम वन वन से डिनोट करते हैं। अब इससे रिलेटेड आपकी यहाँ पे रो कौन सी है, तो ये है, और इससे रिलेटेड आपकी कॉलम कौन सी ये है, तो इसको हम यहाँ पे छोड़ देंगे। तो ये आपका यहाँ पे बचेगा कि ये चार एलिमेंट यहाँ पे बच रहे हैं, तो ये आपका हो गया यहाँ पे A two two, A two three, फिर आपका यहाँ पर क्या हो गया A three two, A three three हो गया, है ना। इस तरह से लिखेंगे और बस फिर आपको ये तो पता ही है इसको सॉल्व कैसे करते हैं, ऊपर वाले को नीचे से मल्टीप्लाई करना है, फिर माइनस, फिर नीचे वाले को ऊपर से मल्टीप्लाई करना है। तो यहां से आप देखोगे तो एम वन वन कितना आ जाएगा, A two two A three three minus A three two A two three आ जाएगा, है ना। यहाँ पे तो साइन का कोई काम ही नहीं है, मैं तीन चार लिख लेती हूँ, बाकी के आप निकाल के देखना। अब नेक्स्ट हम ए वन टू का लिखते हैं, तो minor of A one two, तो इसको हम किससे डिनोट करेंगे, एम वन टू से। तो एम वन टू हमने ले लिया। अब देखो आप यहाँ पे पुराना वाला इरेज कर देते हैं। एम वन टू के अलोंग ये रो है और ये कॉलम है, इसको हम यहाँ पे क्या करेंगे, छोड़ देंगे। अब ये तो आपने लास्ट चैप्टर में पढ़ा हुआ है कैसे किसको छोड़ते हैं, हमने डिटर्मिनेंट फाइंड करने वाले जगह पे देखा हुआ है ना, तो ये तो कोई नई चीज नहीं है। तो बचा कौन, ए टू वन बचा, ए आपका टू थ्री बचा, फिर आपका यहाँ पर ए थ्री वन बचा और ए थ्री थ्री बचा। चलो करो क्रॉस मल्टीप्लाई, तो ये हमारा सेकेंड यहाँ पे minor of A one two आ गया। तो इसको इससे मल्टीप्लाई करो, A two one into A three three, फिर माइनस क्या हो जाएगा, इन दोनों का multiply A three one A two three हो गया। तो ये हम हमने यहाँ पे कैलकुलेट कर लिया है ना। ये तो सिर्फ एक फॉर्मूला जो नहीं जो आपको याद रखना है, ये सिर्फ समझने वाली बात है हम कैसे करते हैं। एक और का देख लेते हैं, ए वन थ्री का भी देख लेते हैं। तो minor of A one three अगर हम देख रहे हैं तो ये कट जाएगा, ये हट जाएगा, ये चार बच जाएंगे। तो क्या क्या बचेगा आपका यहाँ पर, two one two two three one three two. तो लिखो two one Two two three one three two. चलो करो इसको मल्टीप्लाई, तो एम वन थ्री हमारा कैसे जाएगा, इसका इससे multiply A two one A three two minus A three one A two two हो गया, है ना। तो इस तरह से हम आगे भी और निकाल सकते हैं, आगे भी और सॉल्व कर सकते हैं ना। तो इनका निकाल लेना, इनका निकाल लेना, अब आप यहाँ पे आगे इसको सॉल्व करना, इसी तरह से ये सॉल्व होंगे। अब इन्हीं के कुछ को फैक्टर निकाल करके देख लेते हैं जो हमने निकाले उसी के। तो को फैक्टर में आपको पता ही है, बस साइन आते हैं, जिसका प्लस है उसका प्लस आएगा, जिसका माइनस है माइनस आएगा। Now cofactor of A one one, A one one का को फैक्टर निकाल रहे तो हम capital of A one one लिखेंगे, माइनर ऑफ ए वन वन निकाल रहे तो कैपिटल एम वन वन लिखेंगे। तो इसका तो आपको फॉर्मूला पता ही है, यहाँ पे साइन आता है माइनस वन की पावर, जो भी यहाँ पे नंबर है जिसका भी आप को फैक्टर निकाल रहे हो उसको यहाँ पे ऐड करें, यानी हम वन वन का निकाल रहे हो तो वन प्लस वन कर दिया और एम वन वन। तो यहाँ पे देखो माइनस वन की पावर वन प्लस वन क्या हो गया, टू हो गया। अगर ये नहीं याद रहता है तो भी मैं आपको सिंपल तरीका बताती हूँ। तो ये माइनस वन की पावर कितना हो गया, वन प्लस वन हो गया ना, तो ये तो आपका ई वन हो गया, ई वन हो गया तो यहाँ पे आपका प्लस हो गया। और एम वन वन की वैल्यू क्या है, तो ये पूरी हमारी वैल्यू, ये तो हमारा प्लस हो गया, और ये A two two A three three minus A three two A two three हो जाएगा। सेम ऐसे ही यहाँ पे इसका भी हो जाएगा cofactor of A one two, तो ये देखो cofactor of A one two, A one two का को फैक्टर को हम ए वन टू से डिनोट करेंगे, माइनस वन की पावर क्या हो जाएगा, one plus two M one two हो जाएगा। तो वन प्लस टू क्या होता है, ई वन है या ऑड है, ऑड है ना, two plus one three odd होता है, ऑड होता है तो माइनस का साइन आएगा। और बाकी एम वन टू की वैल्यू क्या है, A two one A three three minus A three one A two three हो गया। तो माइनस आप मल्टीप्लाई करके साइन अंदर चेंज कर सकते हो, तो हम सॉल्व करेंगे, ये तो अभी वेरिएबल है, जब नंबर होंगे तब सॉल्व करेंगे तो माइनस सॉल्व हो जाएगा। फिर लास्ट यहाँ पे देखो cofactor of A one three, तो ए वन थ्री का को फैक्टर क्या होगा, कैपिटल ए वन थ्री, तो क्या हो जाएगा माइनस वन की power one plus three M one three, है ना, ये फॉर्मूला है बस। तो minus one three plus one four हो गया, फोर है तो यहाँ पे प्लस आ जाएगा। तो मैं इसीलिए नहीं सॉल्व कर रही हूँ ताकि आपको समझ में आए कहाँ प्लस आ रहा है कहाँ पे माइनस आ रहा है। तो ये आपका यहाँ पर ई वन है इसीलिए प्लस आ रहा है, ये यहाँ पे आपका ऑड है इसीलिए माइनस आ रहा है, ये आपका यहाँ पर क्या है ई वन है तो इसीलिए यहाँ पे प्लस आ रहा है ना। तो यहाँ पे ये सारा आ जाएगा A two one A three two minus A three one A two two, ये आपका यहाँ पे हो गया। और आगे आप इसको सो ऑन, आगे आप इसको सॉल्व कर लोगे, है ना। अब एक एग्जाम्पल देखते हैं कि एग्जाम्पल से आपको समझ में आएगा कैसे एक्चुअल में कैलकुलेट हो गई। तो बड़ा बड़ा यहाँ पे दिख रहा है, तो चलो इसके साथ में पहले आपको मैं एक टिप दे देती हूँ, उसके बाद हम एग्जाम्पल देखेंगे। तो यहाँ पे हमेशा याद रखना ये हमारे डिटरमिनेंट है, इसके एलिमेंट देखो, पहला एलिमेंट, दूसरा एलिमेंट, तीसरा एलिमेंट, फिर चौथा, पांचवा, छठा, फिर सातवां, आठवां, नौवां। ये हम पढ़ रहे हैं को फैक्टर के लिए कि कहाँ पे नेगेटिव आएगा।
तो दूसरा एलिमेंट, चौथा, छठा और आठवां, टू फोर सिक्स एट, इस नंबर पे जो भी एलिमेंट है उसके साथ में माइनस का साइन आएगा, है ना। जब आप सॉल्व करोगे तो ये ये सारे जो चार है इसके आगे आप यहाँ पे क्या लगा दोगे, माइनस लगा दोगे। बाकी सारे जो बचे हो उनके साथ में आप प्लस लगा दो। जब आप Cofactors को सॉल्व कर रहे होगे, आपको ये चीजें नहीं समझ में आ रही है सॉल्व करना, तो आप सीधा यहाँ पे दिमाग में रख लो कि दूसरे नंबर का एलिमेंट, चौथे नंबर का एलिमेंट, छठे नंबर का एलिमेंट और आठवें नंबर का जो एलिमेंट है उसके आगे हमें माइनस लगा देना है। तो ये दिमाग में अगर आपके क्लियर है तो आप यहाँ पे क्वेश्चंस को इजीली कर लोगे। अभी देखो मैं आपको एग्जांपल बता रही हूँ ना, ये मैं आपको फॉर्मूला तो मैं लिख दूंगी लेकिन हम करेंगे इसी तरीके से, है ना, माइनस, इन्हीं माइनस को ध्यान में रखते हुए। तो चलो अब हमारा ये रहा क्वेश्चन। अब इसके Minors निकालने हैं, Cofactors निकालने हैं। चलो रैंडम निकाल के देखते हैं। अगर मुझे यहाँ पे कहे कोई भी, मुझे अगर यहाँ पे कह दे कि इन चार एलिमेंट के आप Minors निकाल के बताओ, मैं रैंडम ले लेती हूँ। मेरे को मुझे सिक्स का निकालना है, आ, मुझे यहाँ पे फोर का निकालना है, मुझे यहाँ पे इस वन का निकालना है और ऊपर भी कोई ले लेते कि आ, इस फाइव का निकालना है ना। इन चार एलिमेंट के मुझे Minors निकालने हैं। मुझे कहा कि भाई इन चार एलिमेंट के, इसमें कहा कि find the minor of this five element, find the minor of element six, find the minor of element one और find the minor of element four हो गया। तो अब आपको यहाँ पे पता होना चाहिए कि इसकी ये यहाँ पे कौन से नंबर पे आता है। तो ये ए वन वन है, ये ए वन टू है और ये ए वन थ्री है। तो फाइव के यहाँ पे कौन से नंबर पे आएगा, ए वन थ्री पे आएगा। तो हम क्या लिखेंगे, minor of A one three, है ना, इस तरह से लिखोगे आप, minor of A one three या माइनर ऑफ फाइव भी लिख सकते हो ना। तो ये यहाँ पे क्या हो जाएगा, एम वन थ्री से इसको डिनोट करेंगे। तो अब आपको पता ही है कि इसके अलोंग जो भी हमें रो है और जो कॉलम है वो हमें छोड़ देनी है। तो बचा क्या यहाँ पे, सिक्स बचा, जीरो बचा, वन बचा और फाइव बचा। ये ये छोड़ दिया ना हमने, तो ये चार बचे। अब इसको आप यहाँ पे सॉल्व कर लो तो क्या हो जाएगा, सिक्स फाइव जा थर्टी माइनस जीरो वन जा जीरो हो गया। तो यानी कि इसका माइनर कितना हो गया आपका, थर्टी आ गया। चलो नेक्स्ट अब निकालो ये सिक्स, तो ये सिक्स के लिए क्या आएगा, तो ये A one one, one two, one three और ये आपका होता है टू वन, है ना, ए टू वन। तो यहाँ पे लिखो minor of A two one, minor of A two one कितना हो जाएगा, एम टू वन, माइनर को एम से डिनोट कर दें। तो अब आपको यहाँ पे पता ही है कि हम इसका निकाल रहे तो ये और ये आपका छूट जाएगा। तो माइनस थ्री बचा, फाइव बचा, फिर फाइव बचा, माइनस सेवन बचा, ये निकल गया और बीच में से निकल गया, ये पूरा कट गया ना, minus three five, five minus seven बचा। चलो करो इसको सॉल्व। तो माइनस माइनस क्या हो जाता है, प्लस हो जाता है, तो सेवन थ्री जार ट्वेंटी वन हो गया, फिर माइनस फाइव फाइव जार ट्वेंटी फाइव हो गया। तो ये आपका कितना हो गया, ट्वेंटी फाइव में से ट्वेंटी वन का तो फोर बचा, लेकिन साइन आपका नेगेटिव आएगा। चलो इसके बाद फोर क्या हुआ, A two one, A two two, A two three हो गया। तो यहाँ पे लिखोगे minor of A two three, तो ए टू थ्री यानी क्या, एम टू थ्री से डिनोट करेंगे। तो एम टू थ्री तो ये आपका हो गया, तो ये छूट जाएगा, ये छूट जाएगा, इसके अलोंग आपकी ये क्या है, इससे कनेक्टेड आपकी ये वाली कॉलम है, ये रो छूट जाएगा। तो two minus three one five बचा, तो two minus three one five बचा, तो फाइव टू जा टेन हो गया, फॉर्मूले का माइनस और minus three into one minus three होता है, तो ये माइनस थ्री हो गया। तो ये क्या हो गया? टेन माइनस माइनस प्लस का थ्री, तो ये आपका कितना आ गया? थर्टीन आ गया। चलो इसका निकालो, तो ये वन क्या है? तो ये थ्री वन है, तो लिखो minor of A three one. तो इसको हम किससे डिनोट करेंगे? एम थ्री वन से। अब कौन छूटेगा? वन का देख रहे हैं ना, तो ये छूट जाएगा, ये छूट जाएगा, बचेगा क्या? Minus three five zero four बच गया। चलो करो multiply, minus three into four minus का ट्वेल्व, और फिर माइनस का फाइव इंटू जीरो जीरो, तो ये हो गया माइनस का ट्वेल्व आ गया। ठीक है, अब मैं आपको इस वाले तरीके से नहीं बता रही हूँ, फॉर्मूला तो आपको लिखना ही है, लेकिन हम यहाँ पे क्या करेंगे, सीधा लिखेंगे, जो हमने भी शॉर्ट तरीका देखा ना उसके अकॉर्डिंग देखेंगे। ठीक है, तो सॉल्व करते टाइम आपको फॉर्मूला जरूर लिखना है इस तरह से। Cofactor of A one three equal to A one three का निकालना है तो ए कैपिटल ए से हम को फैक्टर को डिनोट करते हैं, ये हो गया माइनस वन की power one plus three M one three. अब आपको पता है कि ये नहीं सॉल्व करना है, हमें ये पता है कि यहाँ माइनस वन की पावर जिसका भी को फैक्टर निकालना वो लगा देना है। तो आप यहाँ पे देखो ए वन थ्री हमारा कौन था, ये फाइव था, तो आपको पता है कि इसमें से जो नेगेटिव साइन किस किस का आएगा, टू फोर सिक्स एट, इन चारों के साथ नेगेटिव साइन आएगा, बाकी किसी के साथ नहीं आएगा। तो ए वन थ्री ये हमारा फाइव है, इसके साथ नहीं आएगा, तो आपका ये सॉल्व हमने कर लिया। एम वन थ्री कितना है, थर्टी का थर्टी आ जाएगा। फिर नेक्स्ट आपका ए टू वन, तो हमने यहाँ पे ए टू वन निकाला, तो ये क्या हो जाएगा, माइनस वन की power two plus one M two one हो गया। तो एम टू वन कितना है आपका, माइनस का फोर है। तो आप देखो ए टू वन कहाँ पे, टू वन यहाँ पे, तो ये हमारा फोर्थ नंबर का एलिमेंट है, इसके साथ में माइनस का साइन आता है, तो ये आपका प्लस का फोर हो गया। बस इस तरह से आप याद रख लो। फिर ए टू थ्री हो गया, तो ए टू थ्री का two one two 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 three, तो ये हमारा कौन सा है, two four six, six number का एलिमेंट है, सिक्स नंबर के साथ में भी हमारा यहाँ पर क्या आता है, माइनस का साइन आता है, तो यहाँ पे ये थर्टीन है, तो ये माइनस का थर्टीन हमने लिख दिया है ना। फिर आपने यहाँ पे लिखा A two three one, A three one हमारा कहाँ आता है, यहाँ आता है, इसके साथ कोई नेगेटिव का साइन नहीं आता, तो जो है वही हमने यहाँ से देख करके लिख दिया। तो इस तरह से भी आप क्वेश्चंस को कर सकते हो, बस एक बार ऊपर फॉर्मूला जरूर लिख देना, जैसे कि मैंने आपको कहीं पे लिखना बताया था ना, अभी फॉर्मूला इस तरह से, यहाँ पे आप फॉर्मूला ये इस तरह से जरूर लिख देना। चलो अब यहाँ पे कुछ और भी चीजें हैं, सिर्फ माइनर्स और Cofactors नहीं, इससे रिलेटेड और भी चीजें हैं। चलो आपको ये तो पता ही है कि सब चीज समझाने के बाद मैं आपको डेफिनेशन हमेशा जरूर बताती हूँ। तो माइनर्स की डेफिनेशन क्या होगी कि minors of an element A I J of a determinant is a determinant obtained by deleting its ith row and jth column in which A I J lies. और माइनर्स ऑफ एन एलिमेंट को हम एम आई जे से डिनोट करते हैं। यही तो हमने किया था अभी, ये देखो अभी हमने क्या किया था, जैसे देखो एक एक डेफिनेशन के एक एक वर्ड समझो। Minors of an element A I J of a determinant, determinant का हम माइनर्स निकालते हैं। अगर मुझे ए आई जे मैंने यहाँ पे कोई भी एलिमेंट यहाँ पे ले लिया, जैसे ए वन वन लिया, तो वन यहाँ पे रो है और ये क्या है, कॉलम है ना, फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम, तो इससे रिलेटेड फर्स्ट रो को आप डिलीट कर दो, इससे रिलेटेड आप फर्स्ट कॉलम को डिलीट कर दो। अगर मैंने ए वन टू लिया तो ये रो है, तो फर्स्ट रो को डिलीट कर दो, सेकंड कॉलम को डिलीट कर दो, फिर जो एलिमेंट्स यहाँ पे बच रहे हैं वो हमारे यहाँ पे क्या कहलाते हैं, माइनर्स कहलाते हैं। यही कह रहा है ना, minors of an element A I J of a determinant is the determinant, क्योंकि थर्ड वाली जो मैट्रिक्स है उसमें वापस से हमारा यहाँ पे क्या बन रहा है, डिटर्मिनेंट बन रहा है, जो थ्री ऑर्डर की डिटरमिनेंट है, मैट्रिक्स नहीं डिटरमिनेंट है, उसमें अगर हम उसको सॉल्व करना है तो हमारी फिर से डिटरमिनेंट बन रहा है और फिर हमें सॉल्व करना है। टू ऑर्डर में तो हमें सीधा आंसर मिल रहा है। Obtained by deleting its ith row. अगर मुझे यहाँ पे ए टू, लेट के ए टू थ्री लेना है तो सेकंड रो को डिलीट कर दो, थ्री या सेकंड थर्ड कॉलम को डिलीट कर दो। अब जो बचे हुए हैं उन डिटर्मिनेंट को अगर आप सॉल्व करोगे तो हमें यहाँ पे minors मिल जाएंगे। ये हमारी डेफिनेशन है। फिर कोफैक्टर क्या होता है? Cofactor of an element A I J, जिसको हम ए आई जे से, ए आई जे का कोफैक्टर निकाल रहे हैं उसको कैपिटल ए आई जे से डिनोट करते हैं, और is defined by वही माइनस वन माइनस, क्योंकि इसमें आपका साइन आएगा तो यहाँ आई जे है तो यहाँ आई प्लस जे हो जाएगा, और एम आई जे जो कि वैल्यू यहाँ पे एम आई जे क्या है, minors है। तो ये सब चीज आपको पता है, डेफिनेशन हो गई याद। अब यहाँ पे देखो कोफैक्टर की हमारी दो प्रॉपर्टीज होती है ना, ये प्रॉपर्टीज आपको याद रखनी क्योंकि इससे रिलेटेड क्वेश्चन भी है, तो मैं ये आपको विद एग्जांपल अच्छे से एक्सप्लेन करती हूँ। तो पहली प्रॉपर्टी हमारी ये कहती है कि आप यहाँ पे जो Cofactors है ना उसकी हेल्प से, ये जो कोफैक्टर्स जो हम फाइंड करते हैं उसकी हेल्प से किसी भी डिटर्मिनेंट को यहाँ पे फाइंड कर सकते हो। जैसे हमारे पास पहले डिटर्मिनेंट फाइंड करने का तरीका था ना, हमने सीखा था कि हम एक को रखते हैं, किसी भी एक के अलोंग हम एक्सपांड करते हैं, तो ये रख लिया तो ये बाकी चार मल्टीप्लाई होंगे। रो या कॉलम के अलोंग एक्सपांड नहीं करते थे हम इससे पहले एक्सरसाइज के अंदर। एक तो आप भूल बहुत जाते हो। ये देखो हमने एक्सरसाइज 4.1 में नहीं पढ़ा था इवेल्यूट द Determinants, तो हम यहाँ पे क्या करते थे, किसी भी एक रो या कॉलम के अलोंग हम उसको एक्सपांड करके यहाँ पे डिटर्मिनेंट की वैल्यू निकालते थे। ये काम हम पहले करते थे, फिर प्रॉपर्टीज को यूज करके भी हमने यहाँ पे सॉल्व किए थे। तो अब ये कोफैक्टर वाली प्रॉपर्टी हमें यहाँ क्या कह रही है कि आप कोफैक्टर की हेल्प से भी डिटर्मिनेंट फाइंड कर सकते हो। तो क्या तरीका है, तो आपको देखो डिटर्मिनेंट का फॉर्मूला बता रखा है कि determinant equal to sum of the products of elements of any row or column with their corresponding cofactors. तो ये आपको यहाँ पे क्या कह रहा है कि कोई भी आप एक रो ले लो या कोई भी एक यहाँ पे आप कॉलम ले लो, ठीक है, कोई भी रो और कॉलम ले लो। तो मैं मान लो यहाँ पे पहली रो ले लेती हूँ, है ना। अब उसको अगर आप उसके करस्पॉन्डिंग कोफैक्टर से मल्टीप्लाई करके और सम कर दोगे तो हमारा डिटर्मिनेंट आ जाएगा। यानी कि यहाँ पे कह रहा है कि ये डिटर्मिनेंट हमारा किसके इक्वल हो जाएगा, ये पहला एलिमेंट है इसको इसके कोफैक्टर यानी ए वन वन से मल्टीप्लाई कर दो, फिर दूसरा एलिमेंट है उसके उसको इसके करस्पॉन्डिंग कोफैक्टर से मल्टीप्लाई कर दो, फिर तीसरा एलिमेंट है उसको इसके करस्पॉन्डिंग कोफैक्टर से मल्टीप्लाई कर दो, सबको ऐड कर दो और ये आपका यहाँ पे क्या आ जाएगा, डिटर्मिनेंट आ जाएगा। तो ये तरीके से भी हम डिटर्मिनेंट फाइंड कर सकते हैं। पहला तो हमारा एक्सपांड वाला मेथड था, दूसरा हमने प्रॉपर्टीज से भी उसको सॉल्व किया था, और तीसरा हमारा ये वाला मेथड है कि ये कोफैक्टर की मदद से। अब जरूरी नहीं कि मैंने पहली रो ली तो आप पहली रो लो, लाइट की मैंने यहाँ पे एक और ले लेते हैं, मैं यहाँ पे कॉलम को लेती हूँ। अगर आपने ये वाला कॉलम लिया है तो इसके करस्पॉन्डिंग इसके आपको Cofactors को मल्टीप्लाई करके और आप डिटर्मिनेंट फाइंड कर सकते हो। तो सबसे किसी भी मेथड से करो, छह तरीके यहाँ पे आएंगे, तीन रो तीन कॉलम में छह तरीके आएंगे, छह से ही आप यहाँ डिटर्मिनेंट फाइंड करो, सब में वैल्यू सेम आएगी। तो देखो अगर मैंने यहाँ पे कॉलम थ्री लिया है तो यहाँ पे भी मैं यही रखेंगे ना। तो कॉलम थ्री में क्या है, ए वन थ्री को इसके करस्पॉन्डिंग को फैक्टर कौन है, ए वन थ्री। फिर ए टू थ्री का करस्पॉन्डिंग को फैक्टर कौन है, तो आपका यहाँ पर ए टू थ्री आएगा ना, मल्टीप्लाई इधर पीछे भी लिख सकते हैं। चलो फिर ए थ्री थ्री का क्या आएगा, तो ए थ्री थ्री का करस्पॉन्डिंग क्या हो जाएगा, ए थ्री थ्री हो जाएगा। तो इस तरह से आप सॉल्व करोगे तब भी आपका डिटरमिनेंट यहाँ पे आ जाएगा, है ना। और देख रहे हैं आपको, चलो एक और लिख लेते हैं। अब मैं यहाँ पे लिख लेती हूँ, मेरी रो थ्री लिख देती हूँ। तो रो थ्री को आप इसके करस्पॉन्डिंग क्या करोगे, करस्पॉन्डिंग को फैक्टर से मल्टीप्लाई करोगे। तो del equal to A three one है, तो यहाँ पे इसका cofactor capital A three one. फिर आपका ए थ्री टू तो है, तो इसका करस्पॉन्डिंग cofactor A three two है। फिर आपका यहाँ पर ए थ्री थ्री है, तो इसका करस्पॉन्डिंग कौन हो गया, ए थ्री थ्री। और सबको यहाँ पर ऐड कर दो। ये सब हमारे डिटर्मिनेंट फाइंड करने के फॉर्मूले हैं और सबसे आंसर सेम आएगा, ठीक है। तो हमने यहाँ पे तीसरा मेथड देखा, ये हमारा किसके अलोंग है, तो ये हमने किया है अलोंग रो वन, ये हमने किया है हमारा अलोंग कॉलम थ्री। और ये क्योंकि आपको क्वेश्चन आएगा अलोंग थ्री से आप डिटर्मिनेंट फाइंड करो, ये वाले कॉलम के अकॉर्डिंग आप निकालो। और ये हमारा यहाँ पे क्या था, अलोंग रो थ्री, इस तरह से हमें निकालना है ना। तो आपको पता होना चाहिए कि जिसके अलोंग क्वेश्चन में दिया है उसी के अलोंग हमें यहाँ पे निकालना है, कुछ नहीं दिया है तो ठीक है। चलो इसको भी अब एग्जाम्पल से समझ लेते हैं। तो हम एग्जाम्पल देख रहे हैं, evaluate the determinant using cofactors of elements of third column. तो को फैक्टर वाले मेथड से कहा है तो उसी मेथड से करना है, जिस कॉलम के अलोंग हमें कहने को कहा है उसी कॉलम के अलोंग करना है। तो इसने क्या कहा है, कॉलम थर्ड, तो ये रही हमारी कॉलम थर्ड। अब इसके ये फॉर्मूला में बनाना पड़ेगा, कॉलम थर्ड का ये वाला एलिमेंट क्या है, one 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 two one three, तो ये है आपका ए वन थ्री। फिर two one two two A two three, तो ये आपका यहाँ पे क्या है, ए टू थ्री। और ये क्या है, three one three two three three, तो ये आपका ए थ्री थ्री है। तो फॉर्मूला बोला, इसके करस्पॉन्डिंग जो को फैक्टर्स होंगे वो भी क्या होंगे, ए वन थ्री होंगे, ए टू थ्री होंगे और ये आपका ए थ्री थ्री होगा, है ना। तो जो बोला उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे इनके एड्रेस पता होनी चाहिए कि ये कौन सी प्लेस पे बैठा हुआ है। तो डेल इक्वल टू के लिए आपका फॉर्मूला आ जाएगा A one three A one three, फिर A two three A two three, फिर आपका क्या हो जाएगा ए थ्री थ्री और ए थ्री थ्री हो जाएगा। ये एलिमेंट्स हैं, ये को फैक्टर्स हैं। तो को फैक्टर्स की वैल्यू, एलिमेंट्स तो आपको पता है यहाँ पे कौन है, ए वन थ्री यहाँ पर कौन है, ए वन थ्री आपका फोर है, ए टू थ्री यहाँ पर कौन है, ए टू थ्री आपका यहाँ पर जीरो है, और ए थ्री थ्री यहाँ पर कौन है, तो वो भी जीरो है। अब को फैक्टर्स निकालो तो ए वन थ्री निकालना है, तो ए वन थ्री तो वही माइनस वन की पावर वन प्लस थ्री। तो आपको पता है कि टू फोर सिक्स एट ये चारों नेगेटिव साइन आते हैं साथ में, ये तो आपका पॉजिटिव ही रहता है। और ये m कितना हो गया आपका वन थ्री, ए वन थ्री तो एम वन थ्री भी है, तो ये तो आपका पॉजिटिव रहेगा क्योंकि यहाँ वाला तो पॉजिटिव होता है, ठीक है। एम वन थ्री तो एम वन थ्री के हमें पता है कि इसमें इसके इसके, इससे रिलेटेड हम रो और इससे रिलेटेड कॉलम को हम छोड़ देते हैं। तो बचा क्या यहाँ पे? Minus one three four one बचा। करो मल्टीप्लाई, प्लस है तो कोई लिखने की जरूरत नहीं है, minus one into one minus one, फिर फॉर्मूले का माइनस फोर थ्री आपका कितना हो गया, ट्वेल्व हो गया। तो ये हो गया आपका माइनस वन माइनस ट्वेल्व, यानी कि कितना हो गया, माइनस माइनस प्लस, तो माइनस का थर्टीन हो गया। चलो उसके बाद आप यहाँ पे ए टू थ्री कैलकुलेट करो, तो माइनस वन की power two plus three M two three हो जाएगा। तो टू थ्री कौन सा, ये वाला आपको पता है two four six eight six वाला नेगेटिव होता है, तो यहाँ पे माइनस का साइन है एम टू थ्री, तो इसके रिलेटेड ये छोड़ देंगे, ये छोड़ देंगे, बचा कौन, वन टू फोर वन बचा। तो लिखो यहाँ पर ये हो गया वन टू फोर वन हो गया, तो माइनस तो आपका बाहर है ही है, और इनको मल्टीप्लाई करो, वन वन जा वन, माइनस फोर टू जा कितना हो गया, एट हो गया। तो ये हो गया minus as it is, one minus seven कितना हो गया, वन माइनस एट कितना हुआ, माइनस का सेवन हो गया, तो इसका मतलब ये माइनस माइनस प्लस प्लस का सेवन यहाँ पर आ गया। चलो नेक्स्ट आप यहाँ पे निकालो ए थ्री थ्री, तो A three three minus one की power three plus three M three three हो गया। तो ये वाला तो आपका पॉजिटिव होता है क्योंकि one two two four six eight ये नेगेटिव होते हैं, तो ये हमने साइन देख ही नहीं रहे, हम तो हमारे अकॉर्डिंग यहाँ पे कर रहे हैं। तो A M three three, M three three में ये छूट जाएगा, ये छूट जाएगा, बचे कौन, ये चार, तो one two minus one three, तो बच्चों वन टू माइनस वन और थ्री। चलो लिखो, प्लस लिखने की जरूरत नहीं, थ्री वन जा थ्री, फॉर्मूले का minus, minus one into two minus two, तो ये आपका कितना हो गया, थ्री प्लस टू यानी कि फाइव हो गया। चलो अब ये सारी जो हमने छह वैल्यू निकाली वो इस फर्स्ट के अंदर पुट कर दो, तो ये आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, del equal to A one three कितना आया, फोर है, तो यहाँ पे रख दो फोर। फिर A capital A one three कितना आया, तो माइनस का थर्टीन आया। फिर plus A two three, A two three कितना आया, ए टू थ्री कितना आपका जीरो है, और जीरो के साथ में ए टू थ्री कितना आया था आपका यहाँ पे सेवन आया ना, इक्वल में प्लस सेवन, तो यहाँ पे सेवन लिख दो, तो वैसे ही जीरो हो जाना है। फिर ए थ्री थ्री कितना आया आपका, जीरो आया, और ए थ्री थ्री यहाँ से कितना आया, फाइव आया, तो ये तो हो गए जीरो, तो डेल इक्वल टू कितना हो गया, थर्टीन फोर फिफ्टी टू होता है, और ये माइनस का साइन, तो ये हमने यहाँ से डेल्टा निकाल दिया। अब आप चाहो तो इसको किसी भी रो या कॉलम के अलोंग एक्सपांड करके, जैसे हमने 4.1 एक्सरसाइज में किया वैसे भी सॉल्व करके देख लो, यही आपका आंसर यहाँ पे आने वाला है। नाउ देखते हैं property number two, last property, इसके बाद इंट्रोडक्शन हो गया हमारा खत्म। तो हमारी सेकंड प्रॉपर्टी यहाँ पे क्या कहती है, फर्स्ट प्रॉपर्टी से हम डिटर्मिनेंट फाइंड करते हैं कि सेम रो के एलिमेंट को उनके करस्पॉन्डिंग को फैक्टर, एक कोई भी एक रो ले लो या कोई भी एक कॉलम ले लो, छह की छह यहाँ पे बना सकते हैं, तो मल्टीप्लाई करोगे तो आपका यहाँ पर डिटर्मिनेंट आ जाएगा। अब दूसरी प्रॉपर्टी हमारी यहाँ पे क्या कहती है कि if elements of row और column are multiplied with cofactor of any other row then their sum is zero. तो यहाँ पे आप क्या करस्पॉन्डिंग Cofactors को मल्टीप्लाई कर रहे थे, और अब ये कह रहा है कि अगर आप यहाँ पर ये कोफैक्टर से इसको किसी अलग रो से मल्टीप्लाई करोगे, देखो कॉलम का कॉलम के साथ ही होगा, रो के साथ, रो का रो के साथ हो गया। तो ये हमने जो यहाँ पे जो Cofactors निकाले हैं वो किसके, सी थ्री के निकाले ना, कॉलम थ्री के Cofactors हमने निकाले। कॉलम यहाँ पे देखो ए वन थ्री ए था, ए टू थ्री ए था, ए थ्री थ्री ए था। तो अब ये कह रहा है कि अगर आप इन Cofactors को इनके करस्पॉन्डिंग एलिमेंट से मल्टीप्लाई ना करके अदर के, अदर कॉलम्स के एलिमेंट्स के साथ मल्टीप्लाइड करोगे तो आपका आंसर यहाँ पे क्या आएगा, जीरो आएगा। तब आप जो ये सम निकालोगे वो आपका डिटरमिनेंट ना आकर के जीरो आएगा। जैसे अब इसी जो ये क्वेश्चन किया हुआ ना, इसी में से एग्जाम्पल ले लेते हैं ना। तो मैं यहाँ पे एग्जाम्पल लिखती हूँ कि लेट की मेरा ए वन थ्री हमने कैलकुलेट किया, मैं इसको सी टू के जो हमारी कॉलम टू है ना उसके एलिमेंट से मल्टीप्लाई करती हूँ। तो कॉलम टू के एलिमेंट्स यहाँ पे क्या क्या हो जाएंगे, ए आपका वन टू हो जाएगा, इससे मल्टीप्लाई करें ना, ये क्या हो जाएगा ए वन टू हो जाएगा, ये आपका ए टू टू हो जाएगा और ये आपका यहाँ पर ए थ्री वन थ्री टू हो जाएगा ना, ये आपका ये हो जाएगा। तो one two two two, one two into A one three करेंगे, two two into A two three करेंगे, ए थ्री टू को थ्री थ्री करेंगे। कॉलम का कॉलम के साथ ही हो गया, नहीं कि हर कुछ खिचड़ी पका लोगे, ऐसा नहीं होगा। तो यहाँ पे हम कैलकुलेट कर रहे हैं ए वन टू को कर रहे हैं हम यहाँ पर ए वन थ्री के साथ में, फिर सम करना है, फिर आप यहाँ पे ए टू टू को कर रहे हो ए टू थ्री के साथ में, और फिर आप यहाँ पे ए थ्री टू, छोटा वाला ए, सॉरी छोटा वाला ए, ए थ्री टू को कर रहे हो एक यहाँ पर ए थ्री थ्री के साथ में। तो देखो आंसर आपका यहाँ पर क्या आएगा, जीरो आएगा, है ना। तो ये देखो हमने इसको इसके साथ किया, इसको इसके साथ किया, इसको साथ किया। ये प्रॉपर्टी जो थी वो हमारी कहती है कि करस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को उनके एलिमेंट्स को उनके करस्पॉन्डिंग को फैक्टर से ही करना है। लेकिन ये वाली प्रॉपर्टी कह रही है कि Cofactors तो किसी और कॉलम के निकालें और एलिमेंट्स किसी और कॉलम के ले लिए, उनको मल्टीप्लाई करो तो आंसर आपका जीरो आएगा। चलो करते हैं हम। तो ए वन टू कितना है, ए वन टू आपका यहाँ पर कितना टू है, तो लिखो यहाँ पे टू हो गया। और ए वन थ्री कितना है, तो माइनस का थर्टीन आ रहा था, तो ये हमने लिख लिया माइनस का थर्टीन। फिर ए टू टू, तो ए टू टू कितना है आपका थ्री है, और ए थ्री टू कितना है वन है, तो ये थ्री हो गया। और ए टू थ्री कितना है, तो ये आपका सेवन है। फिर प्लस ए थ्री टू कितना था, वन था, और ए थ्री थ्री हमारा कितना आया था, फाइव आया था। चलो सॉल्व करके देखो, हम लेफ्ट हैंड साइड लेकर के चल रहे हैं, तो माइनस का ट्वेंटी सिक्स आ गया और ये सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन आ गया, फाइव वन जा फाइव आ गया, तो ट्वेंटी वन प्लस फाइव आपका कितना हो गया, ट्वेंटी सिक्स ही तो हो गया। तो देखो ये हमारा आंसर आ गया जीरो। ठीक है, तो हमने कॉलम वन के अलोंग हमने Cofactors निकाल रखे हैं। अब देखो मैं कॉलम वन, कॉलम थ्री के निकाल रखे ना हमने ये, तो हम कॉलम वन के साथ भी मल्टीप्लाई करते हैं। ए वन वन है, ये आपका ए टू वन है और ये आपका ए टू टू है। तो यहाँ पे हम करेंगे वन वन को वन थ्री के साथ में, है ना। तो लिख लेते हैं, एक और एग्जाम्पल लिख लेते हैं। तो हमने यहाँ पे किया ए वन वन को ये वाला ए वन थ्री के साथ में, है ना। फिर ए टू वन को ए टू थ्री के साथ में, और A three two A three one को ए थ्री थ्री के साथ में हमने एलिमेंट्स यहाँ पे बदल दिए। पहले एलिमेंट्स ये नंबर सेम थे, ये देखो सेम थे, अब हमने यहाँ पे अलग अलग कर दिए, वन टू को वन थ्री के साथ लिया, टू टू को टू थ्री के साथ। तो अब यहाँ पे देखो ए वन वन क्या है तो ऊपर है वन है, ए वन थ्री क्या है तो माइनस का थर्टीन है, फिर ए टू वन क्या है तो माइनस का वन है, ए टू थ्री क्या है तो सेवन है, फिर plus A three two three two नहीं सॉरी थ्री वन कितना है तो ऊपर फोर है, और ए थ्री थ्री कितना है तो ये आपका यहाँ पर फाइव है। चलो सॉल्व करो, ये एल एच एस हमने लिया, ये आपका आर एच एस आ गया था, है ना। तो ये हो गया माइनस का थर्टीन और ये आपका माइनस का seven, seven into minus one seven, और ये फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी हो गया, तो माइनस माइनस प्लस होता है, थर्टीन प्लस सेवन हो गया ट्वेंटी, साइन माइनस और ये प्लस का ट्वेंटी, तो ये हो गया आपका जीरो, ये हमारा आर एच एस है ना। तो ये इस तरह के क्वेश्चन आपको भी एक्सरसाइज में मिलेंगे। तो दो प्रॉपर्टी है हमारे पास में कि पहली प्रॉपर्टी हमारी यहाँ पर कहती है कि अगर आप यहाँ पे किसी भी रो या कॉलम के एलिमेंट्स को उसके करस्पॉन्डिंग को फैक्टर से मल्टीप्लाई करते हो, कोई भी रो ले लो कोई भी कॉलम ले लो, लेकिन उसके करस्पॉन्डिंग को फैक्टर से मल्टीप्लाई करते हो तो आपको डिटर्मिनेंट मिल जाता है। लेकिन अगर आप किसी भी रो या कॉलम को, किसी भी रो या कॉलम के एलिमेंट्स को किसी अदर, या फिर ये समझो किसी के भी हमने यहाँ पे रो के किसी भी अदर रो के Cofactors हमने निकाले हैं और उसको किसी दूसरी रो और कॉलम के एलिमेंट से मल्टीप्लाई करें, दोनों अलग अलग है ना, तो आपका यहाँ पे जीरो आ जाएगा। क्या आ जाएगा? जीरो। ये को फैक्टर तो हमने इसके निकाले, एलिमेंट्स इसके मल्टीप्लाई कर रहे हैं या इसके मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो वैल्यू कितनी आ जाएगी आपकी? जीरो। तो ये हो गया हमारा पूरा introduction. अब नेक्स्ट वीडियो में हम 4.4 एक्सरसाइज पूरी की पूरी एक ही वीडियो में सॉल्व करेंगे, क्योंकि बहुत इजी एक्सरसाइज है, ओनली पांच क्वेश्चन है। introduction देख के भी आप खुद एक्सरसाइज को सॉल्व कर सकते हो। Thank you. Link description में दिया है, नोट्स वहां से आप डाउनलोड कर सकते हो।